दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके BSc 1st year Botany Bryophyta से जुड़े हुए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जनरा Marchantia के बारे में। तो आज के इस वीडियो में हम Marchantia से जुड़े हुए इसके क्लासिफिकेशन, इसके अकरेंस और इसके जितने भी स्पेसिफिक फीचर हैं उनके बारे में डिटेल से जानेंगे। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं Marchantia के क्लासिफिकेशन के बारे में। तो डिवीज़न ब्रायोफाइटा, क्लास हिपैटोकॉप्सिडा, जिसे हम कॉमन लिवरवर्थ के नाम से भी जानते हैं, यानी कि जितने भी कॉमन लिवरवर्थ हैं उन्हें क्लास हिपैटोकॉप्सिडा में रखा गया है। ऑर्डर है मार्केंसियल्स, फैमिली है मार्केंसिएसी और जीनस है Marchantia. आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके हैबिट एंड हैबिटेट के बारे में। It is represented by 65 species all over the world and India represented by 11 species growing mainly in western Himalaya. पूरे विश्व में इसकी 65 जातियाँ रिपोर्ट की गई हैं और भारत में इसकी 11 जातियाँ हैं जो कि मुख्य रूप से वेस्टर्न हिमालयन रीजन में पाई जाती हैं। Marchantia polymorpha, Marchantia nipalensis, Marchantia siemiliana is important species, while Marchantia nipalensis and Marchantia siemiliana are exotic to India. तो Marchantia की जो कुछ विशेष जातियां हैं जैसे कि Marchantia polymorpha, Marchantia nipalensis, Marchantia siemiliana, ये बहुत इंपॉर्टेंट जातियां हैं, ठीक है, जो कि मुख्य रूप से देखने को मिलती हैं। जबकि Marchantia निपलेंसिस और Marchantia सिमिलियाना ये केवल भारत में ही पाई जाती हैं। All species are terrestrial but prefer to grow in moist and shady place. तो इसकी जो जातियाँ होती हैं, यानी कि जो इसकी सभी जातियाँ हैं वो स्थलीय होती हैं, परंतु यह ऐसे प्लेस पर पाई जाती हैं जहाँ पर कि मॉइस्चर हो और छाया हो, यानी कि ये नमी और छायादार वाले स्थानों पर पाए जाते हैं। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी यानी कि वह संरचना के बारे में। Plant body is thalloid and gametophyte. तो इसकी जो प्लांट बॉडी होती है वो थैलॉइड होती है। थैलॉइड का मतलब हुआ plant is not differentiated into root, stem and leaf. तो जितने भी आपके ब्रायोफाइट्स होते हैं हम सभी जानते हैं उनकी जो प्लांट बॉडी होती है वो थैलॉइड होती है, यानी कि इनकी जो प्लांट बॉडी होती है वो रूट, स्टेम और लीफ में विभाजित नहीं होती। इसका जो मेन प्लांट होता है वो गैमेटोफाइट होता है, यानी कि जो प्लांट हम देखते हैं वो गैमेटोफाइट होता है। Thallus is prostrate, dorsiventral and dichotomously branched. तो इनका जो थैलस होता है वो प्रोस्टेट होता है, यानी कि चपटा होता है, और चपटे होने की वजह से ये डॉर्सल और वेंट्रल पार्ट में डिवाइड होते हैं। तो जो ऊपरी सरफेस होता है वो डॉर्सल होता है और जो निचला सरफेस होता है वो वेंट्रल होता है। और इसकी जो थैलस होती है वो डाइकोटोमसली ब्रांच होती है। डाइकोटोमसली ब्रांच का मतलब मैंने पहले भी आपको बताया है कि पहले सीधे जाना और सीधे जाकर जब दो पार्ट में डिवाइड हो जाए, ठीक है, इस तरह फिर कोई भी पार्ट फिर दो पार्ट में डिवाइड हो जाए, तो ऐसे डिवीज़न को यानी कि ऐसे ब्रांच को हम डाइकोटोमसली ब्रांच कहते हैं। तो जैसा कि फिगर में आप राइट साइड देख सकते हैं कि आपको ये थैलस है, आपको डाइकोटोमसली ब्रांच दिख रहा होगा, ठीक है।
तो आइए नेक्स्ट हम देखते हैं कि इसके डॉर्सल और वेंट्रल सरफेस की क्या-क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या-क्या विशेषताएं हैं। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं डॉर्सल सरफेस की। Distinct midrib in the shallow groove. तो जैसा कि फिगर में आप देख सकते हैं, ये जो पहला चित्र है ये डॉर्सल सरफेस है, ठीक है, और इस साइड जो आप फिगर देख रहे हैं ये वेंट्रल सरफेस है। तो डॉर्सल सरफेस में आप बीच में देख सकते हैं, आपको यह एक लाइन दिख रही होगी और ये रीजन है मिडरिब रीजन। और मिडरिब रीजन वाले में जो थैलस होता है हल्का सा अंदर की ओर धंसा होता है, जिसके कारण इसे हम बोलते हैं सैलो ग्रोव। और ऊपर की ओर जहाँ पर मिडरिब ख़त्म होता है और ये जो ग्रोइंग पॉइंट होता है इसको हम बोलते हैं एपिकल नोच। तो आप फिगर में देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है एपिकल नोच। तो जो सरफेस है एकदम लास्ट वाला एपिकल रीजन, ठीक है, जहाँ पर मिडरिब ख़त्म हो रहा है और यहीं पर ग्रो करता है, मतलब आगे की ओर बढ़ता है, और यही पॉइंट कहलाता है एपिकल नोच। तो मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। Growing point is situated at the apex of the thallus known as apical notch. Many polygonal O R R rhomboidal area having a pore in its centre is seen. तो यदि आप इनके सरफेस पे देखें तो आपको पॉलीगोनल और रोमोबाइडल एरिया दिखाई देंगे जिनकी सतहों पर छेद होगा, ठीक है। आप इस चित्र में देख सकते हैं, आपको यहाँ पर चित्र में दिखाई देगा कि जो डार्सल का ऊपर वाला जो सरफेस है वो थोड़ा सा उभरा आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, और इसमें आपको ढेर सारे पोर भी दिखाई दे रहे होंगे। तो इन उभारों के बीच में जो आपको पोर दिखाई दे रहा है इसको हम बोलते हैं एयर पोर, और इसके अंदर आपको एयर चैम्बर देखने को मिलेगा। तो जब हम थैलस के इंटरनल स्ट्रक्चर को पढ़ेंगे तो वहाँ पर यह स्ट्रक्चर आपको ईजिली और क्लियर तरीके से दिखेगा। तो यहाँ पर मैं आपको फिर से समझा देता हूँ कि जो डॉर्सल सरफेस है उस पर ढेर सारे पॉलीगोनल या फिर रोमोबाइडल एरिया दिखाई देते हैं जिसके सेंटर में पोर होता है, और जितने भी पॉलीगोनल या फिर रोमोबाइडल एरिया होते हैं उनके नीचे यानी कि अंदर की ओर आपको एयर चैम्बर देखने को मिलेगा। तो जब इंटरनल स्ट्रक्चर हम पढ़ेंगे तो इन एयर चैम्बर को डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो डॉर्सल लाइन आप देख सकते हैं, और यानी कि जो ये डॉर्सल लाइन है इसी में मिड रिब वाले रीजन पर आपको गेमा कप देखने को मिलेंगे। तो आगे हम लोग वीडियो में गेमा कप देखेंगे और गेमा कप क्या होता है जब मैं आपको रिप्रोडक्शन पढ़ाऊंगा तो वहाँ पर डिटेल से इसके बारे में डिस्कस करेंगे। Gemma cup present along the midrib. तो जो गेमा कप होते हैं वे मिडरिब रीजन के आसपास यानी कि मिडरिब के साथ-साथ देखने को मिलते हैं। Sexual reproductive structure antheridia and archegonia and sporophyte is also borne on dorsal surface. तो इनके जो सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है, जैसे कि जो मेल एंथ्रीडिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एंथ्रीडिया है जो कि स्टाल्क से लगा हुआ आपको डॉर्सल सरफेस पे दिखाई देगा, ठीक है।
और यहाँ पर आपको आर्चिगोनिया देखने को मिल रहा होगा, ये भी स्टाल्क से लगा हुआ आपको दिखाई देगा डॉर्सल सरफेस पे। तो ये जितने भी इसके रिप्रोडक्टिव पार्ट हैं और स्पोरोफाइट है, ये सभी स्ट्रक्चर आपको डॉर्सल सरफेस पे मिडरिब रीजन पे लगे हुए दिखाई देते हैं। तो ये तो बात हुई डॉर्सल सरफेस की। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं वेंट्रल सरफेस की। तो अगर हम बात करें वेंट्रल सरफेस के स्पेसिफिकेशन की, the ventral surface of thallus bear scale and rhizoid along the midrib. तो जैसा कि मैंने बताया था कि जो थैलस का निचला सिरा होता है उसको हम बोलते हैं वेंट्रल सरफेस, और वेंट्रल सरफेस पे मिडरिब के साथ साथ लगे हुए स्केल और राइजॉइड आपको देखने को मिलते हैं, जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं। Scales are violet colour, multicellular, one cell thick and arrange in two to four row. तो इनका जो स्केल होता है वो वायलेट कलर होता है, मल्टी सेलुलर होता है और वन सेल थिक होता है, और ये मिडरिब रीजन पर एक साथ दो और चार के कतार में होते हैं। Scale are of two types, first simple O R are ligulate and second appendiculate. तो आप फिगर में राइट साइड देख सकते हैं, ये सिंपल है, लिगुलेट है, और ये आपको अपेंडिकुलेट दिखाई देगा। अपेंडिकुलेट में क्या होता है कि इसमें थोड़ा सा ये उभड़ा हुआ होता है, ठीक है, इस कारण इसे हम बोलते हैं appendiculate. Appendiculate scale form the inner row of the scale closer with midrib. तो जो एपिक अपेंडिकुलेट स्केल होते हैं वो इनर रो पे पाए जाते हैं, यानी कि जो मिडरिब वाला रीजन होता है उसके क्लोज होते हैं, जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं। Ligulate scale form the outer O R और marginal row and are smaller than the appendiculate scale. तो जो लिगुलेट स्केल होते हैं ये आउटर सरफेस की ओर पाए जाते हैं, यानी कि मार्जिन की ओर पाए जाते हैं, और इनका जो आकार होता है वो अपेंडिकुलेट से छोटा होता है, यानी कि जो लिगुलेट स्केल होते हैं वो अपेंडिकुलेट स्केल से छोटे होते हैं। तो यहाँ पर आप चित्र में देख सकते हैं कि जो ये अपेंडिकुलेट स्केल होते हैं वो आपको मिडरिब रीजन के पास दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है, और ये जो लिगुलेट स्केल है आपको आउटर मार्जिन पे दिखाई दे रहे होंगे। दोनों एक साथ हैं, अपेंडिकुलेट और लिगुलेट, ठीक है, लेकिन जो अपेंडिकुलेट स्केल है इनकी जो साइज़ होती है वो लिगुलेट से बड़ी होती है। तो आप फिगर में इसको देख सकते हैं। तो आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं वेंट्रल सरफेस पे पाए जाने वाले दूसरे स्ट्रक्चर राइजॉइड्स की। Rhizoids are unicellular, branched and develop prolonged of the lower epidermal cell. तो यदि हम बात करें राइजॉइड की तो ये भी यूनिसेलुलर होते हैं, ब्रांच होते हैं, और इनका जो निर्माण होता है जो लोअर सरफेस पे जो सेल होते हैं एपिडर्मिस के, वही आगे की ओर बढ़कर राइजॉइड का फॉर्मेशन करते हैं।
नेक्स्ट हम बात करते हैं दे आर टू टाइप, यानी कि राइजॉइड दो तरह के होते हैं, smooth wall rhizoid and tuberculate rhizoid. तो इनमें दो तरह के राइजॉइड होते हैं, पहला है स्मूथ वॉल्ड और दूसरा है ट्यूबरकुलेट। तो यदि हम बात करें स्मूथ वॉल राइजॉइड की, तो इनका जो दोनों सरफेस होता है यानी कि इनर एंड आउटर वॉल, वो स्मूथ होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे चित्र में ये आपको आउटर दिख रहा है, ये इनर। तो इनर वॉल भी जो होता है वो प्लेन होता है, कहीं भी इसमें फोल्डिंग आपको दिखाई नहीं देती। वहीं हम बात करें ट्यूबरकुलेट राइजॉइड की, in tuberculate rhizoid the inner wall layer modified into peg like ingrowth which project into the cell lumen. तो ट्यूबरकुलेट राइजॉइड के जो आउटर लेयर होते हैं वो तो स्मूथ होते हैं, लेकिन जो इनका इनर मोस्ट लेयर होता है वो मॉडिफाइड हो जाता है अंदर की ओर और पेग लाइक स्ट्रक्चर या फिर हम कह सकते हैं फिंगर लाइक प्रोजेक्शन का फॉर्मेशन करता है, जिसे हम पेग लाइक स्ट्रक्चर कहते हैं, ठीक है, जो कि अंदर की ओर जो सेल ल्यूमेन है, सेल ल्यूमेन कहने का मतलब अंदर की ओर जो खाली जगह है उसमें यह स्ट्रक्चर फॉर्म होता है। The main function of rhizoid are encourage the absorption of water and mineral nutrients. तो अगर बात करें हम राइजॉइड के फंक्शन की, तो ये क्या कहते हैं, थैलस को सबस्ट्रेटम से चिपकाने में मदद करते हैं और इसके साथ साथ वाटर और मिनरल एब्जॉर्ब करने में सहायता करते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। आपको हमारा आज का वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।